तो हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ ये B S N L का Tablet. तो चलिए दोस्तों करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग, क्या है इसमें नए फीचर्स, क्या है इसकी स्पेसिफिकेशंस। तो खमानी भाई और बहनों, मेरा नाम है श्याम चौहान और आप देख रहे हैं टेक्निकल फैक्ट्स। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के।
तो यह है हमारा Tablet का बॉक्स जो कि B S N L company का है और दो जी बी रैम और सोलह जी बी स्टोरेज के साथ four G L T है। और बॉक्स के इस तरफ लिखा हुआ है दो जी बी रैम और सोलह जी बी रोम और वाइट कलर में है ये हमारे पास, वाइट कलर में वेरिएंट है। तो चलिए करते हैं इसे अनबॉक्स। बॉक्स के अंदर एक और बॉक्स जिस पे लिखा है B S N L. ये B S N L जो कि हमारे ही देश की स्वदेशी कंपनी, सरकारी कंपनी है, एक नेटवर्क कंपनी है ये, और इससे आप सभी वाकिफ़ भी होंगे। और बॉक्स खोलते हैं हमारे सामने सबसे पहले ये ये हमारा Tablet जो कि बाहर वाइट कलर था लेकिन ये गोल्डन कलर में है और हाँ ये है वाइट अंदर से। इसे बाद में देखते हैं देखते हैं बॉक्स के अंदर और हमें क्या क्या मिलता है। इसके अंदर हमें मिलती है U S B A type to U S B B type cable, जो कि बॉक्स में मिलने वाली एक सिंपल सी या फिर बेसिक सी है। और और ये हमें मिलती है three point half M M वाली हेडफोन जैक, जो कि बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये एयरफोन बिल्कुल बेक्स बेसिक हैं, एकदम बेसिक। और इसके साथ हमें मिलता है ये चार्जर, जिसके ऊपर ऊपर किसी भी कंपनी की कोई भी ब्रांडिंग नहीं है और इसका आउटपुट है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का। और बॉक्स में इसके अलावा कुछ भी नहीं है। तो चलिए बात करते हैं हम हमारे मेन Tablet की, जिसके ऊपर ये एक फ्लिप लगी है जिसमें इसके कुछ मेन फंक्शन दिए गए हैं, जिसमें कि एंड्रॉयड है, फोर पॉइंट टू कैमरा दिया हुआ है और wifi, G P S, B S N L की ब्रांडिंग। चलो इसको उतारते हैं और देखते हैं इसकी डिस्प्ले को। तो ये है इसकी डिस्प्ले। तो चलिए करते हैं इसे बूट और हम देखते हैं इसके फिजिकल ओवरव्यू को। ऑन करते ही हमें यहाँ पर लिखा आता है B S N L. Physical overview में यहाँ पर है एक है माइक्रोफोन, उसके ऊपर है ऑन ऑफ करने का बटन, उसके ऊपर है वॉल्यूम अप या डाउन करने का बटन, पीछे है स्पीकर ग्रिल, यहाँ पर है फिंगर प्रिंट स्कैनर और ऊपर है टू मेगापिक्सल का कैमरा और साथ में एक एल ई डी फ्लैश। ऊपर है एक three point half M M jack वाला वाला जैक और साथ में एक U S B type B का पोर्ट। एंड्रॉयड लिखा हुआ है। यहाँ पर है स्पीकर ग्रिल और एक हाफ मेगापिक्सल का कैमरा। और यह है इसकी डिस्प्ले, जिससे अगर हम फुल ब्राइटनेस के साथ भी देखें तो ये इतनी ही ब्राइट है, मतलब ओके है। टच रिस्पॉन्स भी ज़्यादा अच्छा नहीं है। आप देख सकते हैं कि अगर मैं कहाँ पर कुछ कर रहा हूँ तो इतना कुछ ज़्यादा रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है। बेसिकली अगर बताया जाए तो ये चल रहा है फ़िलहाल एंड्रॉयड फोर पॉइंट फोर पर, और आप इसमें अपना कोई भी ज़रूरी काम जैसे कि बिज़नेस काम, बिज़नेस से रिलेटेड या अपना कोई भी बिज़नेस काम इसमें नहीं कर सकते। आप इसमें अपना कोई भी बेसिक काम करते हैं जैसे कि आ, वीडियो देखना या कॉल करना, फ़ोटो आप इसे बिल्कुल भी आ, नहीं खींच सकते। हाँ, वहाँ पर अगर ऐसी कोई ज़रूरत हो जहाँ पर हमें कैमरे की ज़रूरत हो ही हो, ऐसी स्थिति में आप इसका कैमरा यूज़ कर सकते हैं, because इसकी कैमरे की क्वालिटी बिल्कुल बेकार है। हाँ, बस आप इसमें गेम खेल सकते हैं और गेम खेलने के लिए काफ़ी अच्छा है, लेकिन इसमें आप जैसे कि पबजी या फ्री फायर जैसी कोई हाई गेम नहीं खेल सकते, हाई प्रोफेशनल गेम नहीं खेल सकते जिसमें कि रैम और रैम बहुत ज़्यादा चाहिए। हाँ, ये बच्चों की गेम के लिए ठीक है, अगर आप अपने बच्चों को ये देना चाहे, गिफ्ट करना चाहे और वो चाहे तो इसमें अपनी गेम खेल सकते हैं और थोड़ा बहुत बेसिक काम कर सकते हैं। लेकिन मुझे नहीं लगता अभी बच्चों को देना चाहिए गेम खेलने के लिए, ये किसी भी तरीके से अच्छी बात नहीं है, क्योंकि अगर बच्चों को इस चीज़ की गेम खेलने की एडिक्शन हो जाए तो वो काफ़ी डेंजर होती है। क्योंकि आपने पिछले कुछ दो हज़ार बीस में ही कुछ दिनों में पिछले सुना होगा, कुछ महीनों में कि फ्री फायर या फिर पबजी या फिर वो एक बीच में वो गेम चली थी ब्लू व्हेल, उसके चक्कर में काफ़ी बच्चों ने सुसाइड अटैम्प्ट किया था। तो वो एक अच्छी बात नहीं है। बाकी ओवरऑल अच्छी बात है ये। अट्ठाईस सौ एम एच की इसमें आपको बैटरी मिलती है जो कि थोड़ी बहुत ठीक ठाक चल जाती है। मुझे नहीं लगता कि बच्चों को देना चाहिए। अगर दो भी, आप अपने बच्चों को देना भी चाहते हो ये Tablet या फ़ोन कुछ भी, तो वो अपने माता पिता के निर्देश में होना चाहिए कि माता पिता अपने बच्चों पर पूरा ध्यान रखें और फिर ये चीज़ बच्चों को दे तो कुछ देर के लिए ओके है मनोरंजन के लिए, बाकी रखने के लिए नहीं है। एडिक्शन नहीं होनी चाहिए बच्चे को, क्योंकि बच्चे का ना फिर पढ़ाई में मन लगेगा ना किसी और चीज़ में। तो ठीक है फिर। बाकी आपको ये कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।
तो बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। साथ में लगी बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि हमारे आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तब तक मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राम राम भाइयों।
Once again.